श्री गुरु तेग बहादुर जी, जिन्हें हिंद की चादर भी कहा जाता है, हम सब जानते हैं कि गुरु तेग बहादुर जी ने kashmiri pandito की विनती पर हिंदू धर्म की रक्षा के लिए अपनी कुर्बानी दे दी। इस वीडियो में हम जानेंगे गुरु तेग बहादुर जी के आगे कैसे kashmiri pandito ने विनती की और कैसे गुरु जी राजी हो गए अपनी कुर्बानी देने के लिए। तो गाइस जान लेते हैं गुरु जी के उस इतिहास के बारे में। मुही अल-दीन मोहम्मद, जिसे आलमगीर और औरंगजेब के नाम से भी जाना गया है। औरंगजेब भारत पर राज करने वाला छठा मुगल शासक था, जिसने 1658 से लेकर 1707 तक भारत पर राज किया। औरंगजेब इतना क्रूर शासक था कि उसने अपना राज चलाने के लिए अपने बाप शाहजहां को गिरफ्तार करवा दिया और अपने भाइयों को मरवा दिया। औरंगजेब का एक ही मकसद था कि वो पूरे भारत में इस्लाम धर्म को फैलाना चाहता था। उसने हिंदुओं के ऊपर टैक्स लगाने शुरू कर दिए। 1668 में औरंगजेब ने हिंदू धर्म के सभी त्योहारों पर रोक लगा दी। 1699 में औरंगजेब ने सभी हिंदू मंदिरों को तोड़ने का हुक्म दे दिया। उसने हिंदुओं के प्रमुख मंदिर बनारस का काशी विश्वनाथ मंदिर, मथुरा का केशव मंदिर, गुजरात में सोमनाथ मंदिर, उड़ीसा में जगन्नाथपुरी और ना जाने बंगाल, राजस्थान, महाराष्ट्र, चित्तौड़, आंध्र प्रदेश, उदयपुर, जयपुर के कितने ही मंदिरों को तुड़वा दिया। औरंगजेब ने अपने अधिकारियों को हर रोज़ हिंदुओं के गले से सवा मन जनेऊ उतारने का हुक्म दे दिया। सवा मन जनेऊ का टोटल वेट नियर अबाउट 46 किलोग्राम बनता है। हिंदुओं के गले से हर रोज़ इतने जनेऊ उतरवाने का मतलब था कि हर रोज़ इतने हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुस्लिम बना दिया जाए। अगर कोई हिंदू मुस्लिम बनने के लिए नहीं मानता तो उसे मार दिया जाए। ऐसा ही हुआ। औरंगजेब के हुक्म का पालन काफ़ी तेज़ी से होने लगा। हर रोज़ हज़ारों हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुस्लिम बना दिया जाता और अगर कोई उनकी बात नहीं मानता तो उन्हें मार दिया जाता। बढ़ते हुए जुल्म को देखकर हिंदू धर्म के मुखियों को काफ़ी चिंता सताने लगी। इस जुल्म से निजात पाने के लिए हिंदुओं के उन मुखियों ने अमरनाथ की गुफा में भगवान शिव की पूजा करनी शुरू कर दी। कई दिन भगवान शिव की पूजा करने के बाद आकाशवाणी हुई, अपने धर्म को बचाना चाहते हो तो सिखों के नौवें गुरु श्री गुरु तेग बहादुर जी के पास जाकर प्रार्थना करो, वो आपकी रक्षा करेंगे। जिसके बाद तकरीबन 500 kashmiri pandito का जथा श्री गुरु तेग बहादुर जी के पास फरियाद करने के लिए अनंतपुर साहिब पहुंचा।
उन कश्मीरी पंडितों के मुखिया का नाम था पंडित कृपाराम। पंडित कृपाराम जी ने हाथ जोड़कर गुरु तेग बहादुर जी से कहा, हे दीनबंधु, दिल्ली के तख्त पर बैठा औरंगजेब बहुत ही क्रूर शासक है। वो हिंदुओं को ज़बरदस्ती मुस्लिम बना रहा है और अगर कोई उनकी बात नहीं मानता तो वो उसे मौत के घाट उतार देता है। हमें औरंगजेब के जुल्मों से बचाया जाए, हमारी रक्षा करें। गुरुजी किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं थे, इस्लाम के भी नहीं, लेकिन किसी का ज़बरदस्ती धर्म परिवर्तन करना गुरुजी को मंजूर नहीं था। कश्मीरी पंडितों की यह बात सुनकर गुरुजी चुप हो गए और किसी गहरी सोच में पड़ गए। तभी वहां पर गुरु तेग बहादुर जी के नौ साल के बेटे गोविंद राय जी पहुंचे और अपने पिताजी से पूछा कि पिताजी, आप क्या सोच रहे हो और ये सब कौन हैं? तो गुरुजी ने कहा, बेटा, औरंगजेब हिंदू धर्म को मिटाना चाहता है। उसने हिंदुओं को जबरन मुस्लिम बनाने का हुक्म दिया है। तो गोविंद राय जी ने पूछा, पिताजी, औरंगजेब ऐसा क्यों कर रहा है? तो गुरुजी ने कहा, क्योंकि औरंगजेब समझता है कि दुनिया में सिर्फ इस्लाम ही सच्चा धर्म है। तो बालक गोविंद राय ने पूछा कि पिताजी, फिर हिंदू धर्म को कैसे बचाया जा सकता है? तो गुरुजी ने कहा, हिंदू धर्म को बचाने के लिए किसी महान पुरुष को कुर्बानी देनी होगी तो ही हिंदू धर्म बच पाएगा। तब गोविंद राय जी ने कहा, पिताजी, इस वक्त आपसे बड़ा महान पुरुष मुझे कहीं नज़र नहीं आता। तो बालक गोविंद राय की यह बात सुनकर गुरुजी ने इस बात पर विचार किया और कश्मीरी पंडितों से कहा कि जाओ, इफ्तिखार खान को कह दो कि पहले वो हमारे गुरुजी का धर्म परिवर्तन करवा दें। अगर हमारे गुरुजी ने इस्लाम कबूल कर लिया तो हम सब खुशी-खुशी धर्म परिवर्तन कर लेंगे। यह बात सुनकर दुखी पंडितों ने चैन की सांस ली। kashmiri pandit गुरुजी से आशीर्वाद लेकर चले गए और कश्मीर के मुस्लिम हाकम इफ्तिखार खान को गुरुजी का यह संदेश सुना दिया। जब इस बात का पता औरंगजेब को चला तो उसने सोचा कि ये काम तो बहुत ही आसान हो गया, अब सिर्फ एक आदमी को मुस्लिम बनाना होगा, बाकी सब अपने आप इस्लाम धर्म कबूल कर लेंगे और उसका हिंदुस्तान से हिंदू धर्म को मिटाने का सपना पूरा हो जाएगा। औरंगजेब ने हुक्म दे दिया कि जल्दी से गुरु तेग बहादुर जी को गिरफ्तार करके दिल्ली लेकर आएं और उसने गुरु जी की गिरफ्तारी पर इनाम भी रख दिया।
जब इस बात का पता गुरु तेग बहादुर जी को लगा तो गुरु तेग बहादुर जी गुरगद्दी बाल गोविंद राय को सौंपकर अपने परिवार से विदा लेकर अपने साथ भाई मतीदास, भाई सतीदास और भाई दयाला जी को लेकर दिल्ली की ओर रवाना हो गए। पहले गुरुजी मालवा, फिर पटियाला, फिर जींद, लखनमाजरा और रोहतक से होते हुए आगरा पहुँचे। आगरा जाने का मुख्य कारण था गुरुजी का एक श्रद्धालु जिसका नाम हसन अली था और वो चरवाहा था। उसने फरियाद की थी कि गुरुजी अगर आप अपनी गिरफ्तारी देना चाहते हो तो मेरे द्वारा देना, ताकि मुझे कुछ इनाम मिल सके और मेरी गरीबी दूर हो जाए। गुरुजी ने आगरा पहुंचकर हसन अली को बुलाया और उसे अपनी एक कीमती अंगूठी और एक शॉल देकर कहा कि जाओ बाजार से मिठाई लेकर आओ। जब हसन अली बाजार से मिठाई लेने गया तो दुकानदार को शक हुआ कि एक चरवाहे के पास इतनी कीमती अंगूठी और शॉल कहाँ से आए। वो दुकानदार उस चरवाहे को पकड़कर थाने ले गया। थाने में पहुंचकर चरवाहे हसन अली ने बताया कि बगीचे में एक महात्मा ठहरे हुए हैं, उन्होंने ही यह अंगूठी और शॉल उसे दिया है। थानेदार उसके साथ बगीचे में पहुंचा तो पता चला कि वो महात्मा कोई और नहीं बल्कि गुरु तेग बहादुर जी हैं। थानेदार ने औरंगजेब को यह खबर भेज दी कि गुरुजी आगरा के एक बगीचे में रुके हुए हैं। यह खबर सुनते ही औरंगजेब के दस हज़ार से ज़्यादा सिपाही गुरुजी को गिरफ्तार करने के लिए आगरा पहुंचे। गुरुजी को गिरफ्तार करने के लिए इतनी बड़ी फौज आने का कारण यह था कि औरंगजेब को डर था कि आगरा के पास के इलाके मथुरा, हाथरस, आवागढ़, भदावर, भरतपुर जैसे बावन शहरों के हिंदू राजाओं को अगर गुरुजी के यहाँ पे होने की खबर पता चल गई तो कहीं वो बगावत ना कर दें, क्योंकि यह बावन राजे उन बावन राजाओं की पुश्तों में से थे जिन्हें गुरु तेग बहादुर जी के पिता और सिखों के छठे गुरु श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने ग्वालियर के किले से 1619 में मुगल बादशाह जहांगीर की कैद से आज़ाद करवाया था। आपको बता दूं कि जिस दिन गुरु हरगोबिंद साहिब इन बावन राजाओं को
जहांगीर की कैद से छुड़वाकर
अमृतसर पहुंचे उस दिन दीपावली थी, तो गुरुजी के अमृतसर पहुंचने पर सिखों ने दीपमाला की। इसीलिए इस दिन हिंदुओं का दीपावली और सिखों का बंदी छोड़ दिवस मनाया जाता है। औरंगजेब के काजियों और वजीरों ने गुरु तेग बहादुर जी को औरंगजेब का हुक्म सुनाया कि आपको इस्लाम धर्म कबूल करना होगा, इसके बदले में आप जो चाहें आपको वही मिलेगा। लेकिन गुरुजी ने इस्लाम धर्म कबूल करने के लिए मना कर दिया।
काजियों को औरंगजेब का यह हुक्म था कि गुरुजी के सामने उनके सिखों को इतनी बेरहमी से कत्ल कर दिया जाए कि गुरुजी डर जाएं और इस्लाम कबूल कर लें। मुग़ल सिपाहियों ने गुरुजी के एक सिख भाई मतीदास जी को लकड़ियों के बीच बांध दिया और आरे के साथ काटना शुरू कर दिया। भाई मतीदास जी गुरबानी का पाठ करते करते शहीद हो गए। फिर उनके दूसरे सिख भाई दयाला जी को उबलते हुए पानी में बिठा दिया गया और उस पानी के नीचे की आग और तेज करने लगे। भाई दयाला जी बिल्कुल भी नहीं घबराए और वो भी गुरबानी का पाठ करते करते शहीद हो गए। फिर गुरुजी के तीसरे सिख भाई सतीदास जी को बड़ी सारी रुई में लपेटकर आग लगा दी और वो भी पाठ करते करते शहीद हो गए। गुरुजी के तीनों सिखों को गुरुजी की आंखों के सामने शहीद कर दिया गया, लेकिन फिर भी गुरुजी बिल्कुल भी नहीं घबराए। जिसके बाद गुरु तेग बहादुर जी को बहुत ही तंग पिंजरे में कैद कर दिया गया, जिसमें खड़े रहना भी बहुत मुश्किल था। औरंगजेब ने गुरुजी के सामने तीन शर्तें रखीं। पहली, कोई करामात दिखाएं। दूसरी, इस्लाम कबूल कर लें, या फिर तीसरी, मरने के लिए तैयार हो जाएं। गुरु तेग बहादुर जी ने औरंगजेब की पहली शर्त का जवाब देते हुए कहा कि यह सृष्टि अकाल पुरख के हुक्म में चलती है, कुदरत के नियमों को बदला नहीं जा सकता। औरंगजेब की दूसरी शर्त का जवाब देते हुए गुरुजी ने कहा, मैं इस्लाम के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन जबरन किसी का धर्म परिवर्तन कर देना भी अधर्म है। फिर गुरुजी ने कहा, ना मैं जनेऊ पहनता हूँ और ना ही मैं तिलक लगाता हूँ, लेकिन हिंदुओं के इस अधिकार को उनसे छीना ना जाए, इसलिए मैं कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। अब औरंगजेब को पूरी तरह से यकीन हो गया कि गुरुजी अपना धर्म परिवर्तन नहीं करने वाले, और उसने सोचा कि जब तक गुरुजी जिंदा हैं तब तक हिंदुस्तान से हिंदू धर्म को मिटाने का सपना साकार नहीं होगा। जिसके बाद औरंगजेब ने हुक्म दिया कि दिल्ली के चांदनी चौक में सभी लोगों के सामने गुरुजी को कत्ल कर दिया जाए। उसने पूरे शहर में ढिंढोरा पिटवा दिया। दिल्ली के चांदनी चौक में गुरुजी को ले जाया गया और एक पेड़ के नीचे बिठा दिया गया। लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई। आसमान में काले बादल छा गए। धीरे धीरे हवा भी तेज होने लगी। कुछ देर बाद जलाद आया। जलाद ने अपनी तलवार से गुरुजी का शीश धड़ से अलग कर दिया। गुरुजी के शहीद होते ही पूरे शहर में हाहाकार मच गई। लोग जोर जोर से चिल्लाने लगे, यह जुल्म है, यह बहुत बड़ा जुल्म है।
इतने बड़े संत को कत्ल कर दिया गया, यह अन्याय है, जुल्म है। अब यह हुकूमत ज़्यादा देर चलने वाली नहीं। ऊपर से इतना जोर का तूफान आया कि चारों ओर मिट्टी उड़ने लगी, किसी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे इस जुल्म को देखकर पूरा ब्रह्मांड ही क्रोध में आ गया हो। इस तूफान का फ़ायदा उठाते हुए गुरुजी के एक सिख जिनका नाम जैता था, उसने गुरुजी का शीश उठाया और एक कपड़े में लपेटकर अपने साथी भाई नानू और भाई उदय जी को लेकर पंजाब की ओर रवाना हो गए। तकरीबन पाँच दिनों बाद वो गुरु गोबिंद सिंह जी के पास कीरतपुर साहिब पहुँचे। भाई जैता ने गुरु तेग बहादुर जी का शीश गुरु गोबिंद सिंह जी को सौंप दिया तो गुरु जी ने भाई जैता जी को गले लगाया और कहा, रंगरेटे गुरु के बेटे। गुरु तेग बहादुर जी के शीश का अंतिम संस्कार अनंतपुर साहिब में बड़े ही सत्कार के साथ किया गया। गुरु जी के धड़ का अंतिम संस्कार करने के लिए गुरु जी का एक श्रद्धालु जिनका नाम लखी शाह वंजारा था, वो अपने बेटे के साथ रुई से भरी हुई बैलगाड़ी लेकर चांदनी चौक में पहुंचे और तूफान का फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने गुरुजी का धड़ बड़े ही सत्कार से बैलगाड़ी में रखा और रुई के ढेर में छिपाकर अपने घर ले गए। जब तूफान थमा तो मुगल सिपाही परेशान हो गए कि गुरुजी का शीश और धड़ कहाँ गायब हो गए। भाई लखी शाह जी ने गुरुजी के धड़ का अंतिम संस्कार करने के लिए अपने घर को ही आग लगा दी। मुगल फौज और लोगों ने सोचा कि लखी शाह के घर को आग लगने का कोई और ही कारण है। हिंदू धर्म को बचाने के लिए गुरुजी ने अपनी कुर्बानी दे दी, इसीलिए कहते हैं हिंद की चादर तेग बहादुर। तो हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप बने रहिए हमारे साथ और बोलिए गुरु तेग बहादुर सिमरियै घर नौ निध आवै धाए।